नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today channel पर हार्दिक स्वागत है। अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जाता है। उसी क्रम में आज की सबसे बड़ी खबर के बारे में बात करेंगे। पहली बड़ी खबर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित एपीएस भर्ती परीक्षा 2023 के टाइप टेस्ट को लेकर अभ्यर्थियों की मांग तेज हो गई है। इसको लेकर काफ़ी संख्या में अभ्यर्थी आयोग पहुंचे। आपको बता दें, आयोग द्वारा पुलिस भी बुला ली गई थी। इस दौरान अभ्यर्थियों ने प्रत्यावेदन देकर बताया कि 28 जून को एपीएस भर्ती परीक्षा के पहले दिन ही प्रथम और द्वितीय पाली में आयोजित टाइप टेस्ट के दौरान सॉफ्टवेयर में गड़बड़ी हो गई थी। इसके कारण काफ़ी अभ्यर्थियों का टाइप टेस्ट छूट गया है। ऐसे में उनकी परीक्षा फिर से कराई जाए। लेकिन मैं आपको बता दूं, केवल आश्वासन मिलता है, फाइनल कुछ भी नहीं होता है। आयोग के चेयरमैन के नाम संबोधित संयुक्त हस्ताक्षर वाले ज्ञापन अभ्यर्थियों ने बताया कि परीक्षा 28 जून से राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान लखनऊ में शुरू हुई थी। अभ्यर्थियों का कहना था कि शॉर्ट हैंड लिपितरण की परीक्षा समाप्त होने के पश्चात 5 मिनट की हिंदी टाइपिंग टेस्ट की परीक्षा होनी थी, जिसके शुरू होने के लगभग 1 मिनट पश्चात अधिकांश लोगों का कंप्यूटर टाइपिंग सॉफ्टवेयर में गड़बड़ी होने लगी तथा अधिकांश लोगों ने कंप्यूटर ने कार्य करना बंद कर दिया, जिसके विषय में वहां मौके पर उपस्थित आयोग के अधिकारियों तथा संस्थानों के कर्मचारियों से बात की गई, उन्हें अवगत कराया गया। इसके बाद भी समाधान नहीं हुआ। इसके बाद आयोग के अधिकारियों को अभ्यर्थियों ने ज्ञापन सौंपा। अधिकांश अभ्यर्थी इस समस्या का जिक्र हिंदी टाइपिंग के पश्चात निकली प्रिंट आउट शीट पर भी किया गया है। तो मैं आपको बता दूं, अभी दोबारा टाइपिंग कराने को लेकर कोई आ, अच्छा ठोस आश्वासन नहीं मिला है, तो अभी इंतज़ार करना पड़ेगा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और बताना चाहता हूं। सीबीआई जांच में पेपर लीक व धांधली के पर्याप्त सबूत हैं। आपको बता दें कि युवा मंच संयोजक राजेश सचान ने नीट यूजी पेपर लीक व धांधली प्रकरण में आज पीएम मोदी को एक्स हैंडल पर पोस्ट में जिक्र किया कि रिपोर्टों के अनुसार नीट पेपर में धांधली की सीबीआई जांच में पेपर लीक व भारी धांधली के स्पष्ट प्रमाण हैं। ऐसे में पेपर रद्द न करना मेधावी छात्रों के साथ अन्यायपूर्ण होगा। मैं आपको बता दूं, अगर इन्होंने पेपर रद्द नहीं किया, पेपर को कैंसिल नहीं किया पूरा, तो बहुत बड़ा अन्याय होगा। उन अभ्यर्थियों का चयन हो जाएगा जो अयोग्य हैं, उनका चयन नहीं हो पाएगा जो योग्य है, क्योंकि मेरिट इतनी हाई चली जाएगी कि सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। तो अब देखना होगा कि सरकार इस पर विचार विमर्श क्या करती है। लेकिन धर्मेंद्र प्रधान जो कि शिक्षा मंत्री, उनका कहना है कि पेपर रद्द नहीं होगा। अगर हम पेपर रद्द कर देंगे तो अभ्यर्थियों के साथ अन्याय होगा जो पढ़ के आए हैं। तो भैया क्या बात सही है, किसकी बात सही है, किसके साथ अन्याय हो रहा है, या स्पष्ट अभी तक नहीं हो पाया है। तो वर्तमान सरकार नीट का पेपर रद्द करना नहीं चाहती है, लेकिन मैं आपको बताऊं नीट का पेपर रद्द होना चाहिए। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और बता दूं, सीयूईटी की परीक्षा को लेकर सीयूईटी यूजी 2024 का नतीजा फिलहाल टाल दिया गया है, दोबारा जांच के बाद ही जारी होगा। एनटीए कर रहा है जांच, हफ्ते भर लग सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, आपको नेक्स्ट वीक इसका परिणाम देखने को मिल जाएगा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और बताना चाहता हूं, मोदी राहुल के बीच संसद में पहली बार जुबानी जंग हुआ है। और आपको बता दें, राहुल गांधी ने ऐसे ऐसे तर्क दिए हैं कि सत्ताधारी के कई नेता उठ गए, यहाँ तक अमित शाह को कई बार उठना पड़ा, मोदी जी को उठना पड़ा। और आपको बता दें, लोकसभा में सोमवार को पहली बार नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी और सदन के नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच जुबानी जंग हुई। राहुल के बयान, जो लोग स्वयं को हिंदू कहते हैं वे 24 घंटे हिंसा और नफरत करते हैं, ये लोग हिंदू नहीं हैं। इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें टोका। गृहमंत्री अमित शाह ने भी कहा कि नेता प्रतिपक्ष को इसके लिए माफ़ी मांगनी चाहिए। ईमानदारी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या वर्तमान सत्ताधारी धर्म की राजनीति करती है या नहीं, क्या हिंदू मुस्लिम करती है नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर नहीं करती है तो भी बताएं, करती है तो भी बताएं। राहुल गांधी ने जो लोकसभा में स्टेटमेंट दिया और जिस तरह से अपने वक्तव्य को रखा है, क्या वह सही था? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और मैं आपको बता दूं कि अग्निवीर योजना को वर्तमान सरकार समाप्त करने के मूड में नहीं है। एक बड़ी अपडेट बता दूं, अग्निवीर योजना नहीं समाप्त करेंगे, लेकिन राहुल गांधी ने कहा मेरी सरकार आएगी तो अग्निवीर योजना को मैं समाप्त कर दूंगा। तो आपको अग्निवीर योजना चाहिए या पहले जैसी भर्ती चाहिए? एक बड़ी अपडेट मैं आपको और बताना चाहता हूं, सी एच एस एल परीक्षा को लेकर। सी एच एस एल की टीयर वन परीक्षा पचास दशमलव ग्यारह फीसदी अभ्यर्थी रहे अनुपस्थित। तो आखिरकार इतने अभ्यर्थी जो है अनुपस्थित क्यों रह रहे हैं? मैं आपको बता दूं कि पहले दिन उत्तर प्रदेश और बिहार के 18 शहरों के 78 केंद्रों पर परीक्षा हुई थी। जानकारी के अनुसार जो करंट की जानकारी है उसके अनुसार मैं आपको बता दूं, पहले दिन चौरानवे हज़ार पाँच सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों के सापेक्ष सैंतालीस हज़ार एक सौ अठहत्तर अभ्यर्थी शामिल हुए हैं। तो बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है, अभ्यर्थी भारी संख्या में अगर परीक्षा को छोड़ेंगे तो कट ऑफ ज़्यादा जाने की संभावना नहीं है, कट ऑफ कम जाएगा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और बता दूं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती में धांधली का खुलासा हो रहा है। पीसीएस जे मेंस में बदली थी 50 कापियां, 5 अधिकारी मिले दोषी, 3 निलंबित कर दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रवेशनीय अधिकारी सतीश चंद्र मिश्र के खिलाफ भी कार्रवाई की गई। आपको बता दें, सेवानिवृत्त सहायक समीक्षा अधिकारी पर कार्रवाई के लिए शासन से मांगी गई है अनुमति। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूं यूपी पुलिस एग्जाम्स को लेकर। देखिए, यूपी पुलिस एग्जाम्स को लेकर बड़ी अपडेट मैं आपको दे रहा हूं, अब तक की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं। यूपी पुलिस एग्जाम भविष्य में जो है प्री और मेंस हो सकता है। दरोगा भर्ती भी प्री और मेंस हो सकता है। इसकी प्रबल संभावना दिख रही भविष्य में हो सकता है, अभी नहीं होगा, इस परीक्षा में नहीं हो, जब नहीं होगा जो विज्ञापन आया है, लेकिन भविष्य में होने की प्लानिंग चल रही है, करने की प्लानिंग चल रही है। इसलिए आप लोग उसी स्तर से तैयारी करिए। इस भर्ती के बाद जो साठ हज़ार कुछ पद आए हैं, उस भर्ती के बाद आगे जो तैयारी करिएगा उसमें प्री और मेंस मानकर तैयारी करिएगा। इस तरह से तैयारी करें कि प्री में भी क्वालिफाई कर जाएँ और मेंस में भी क्वालिफाई कर जाएँ। वैसे सिलेबस के अनुसार ही आपको पढ़ना है, लेकिन सिलेबस तभी जारी होगा जब इसमें परिवर्तन होगा, लेकिन जो वर्तमान सिलेबस है उसी अनुसार तैयारी करते रहिए। बाकी कोई अपडेट मिलेगा तो ज़रूर दूंगा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको मौसम विभाग की देना चाहता हूँ। मौसम विभाग की अब तक की सबसे बड़ी खबर है। मौसम विभाग के द्वारा उत्तर प्रदेश के कई ज़िलों को अलर्ट किया गया है। बताया गया है कि देश के 19 जिलों में बम्पर भारी, देश के 19 राज्यों में बम्पर भारी बारिश होने की संभावना है, यानी कि भारी बारिश होने की संभावना है। मैं आपको बता दूं उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से ज़िले में ज़्यादा बारिश होगी। सिद्धार्थनगर, गोंडा, बस्ती, अयोध्या, संत कबीर नगर, गोरखपुर, उसके बाद आप चले आइए लखनऊ में भारी बारिश होने की संभावना है, बहराइच में भारी बारिश होने की संभावना है, बरेली आप चले जाएंगे तो भारी बारिश होने की संभावना है। तो इन जगहों पर भारी बारिश होने की संभावना, महाराजगंज में भारी बारिश होने की संभावना है। तो किसानों के लिए अच्छी खबर है, आप खेती किसानी वाला काम जो करना है उसे निपटा लीजिए, क्योंकि बारिश खूब होगी। चार पाँच दिन बम्पर बारिश होगी। इस महीने में सबसे ज़्यादा बारिश होने की संभावना दिख रही है। तो मैं लगातार आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देता हूँ, वही जानकारी देने का प्रयास करता हूँ जो पूर्णतः सही और सटीक होता है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को इतना शेयर करें, इतना शेयर करें, इतना शेयर करें कि लोगों तक बात पहुंच जाए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।